मुझे पता है लावा ने बहुत दिनों के बाद lava AGNI 2 5G के साथ कम बैक किया है। बहुत सारे Unboxing और Review वीडियोस यूट्यूब के ऊपर आ गए हैं और आप में से कई लोग लावा के फैन भी होंगे और आप शायद lava AGNI 2 5G खरीदने की सोच भी रहे होगे, पर ये video पूरा देख लो क्योंकि lava AGNI 2 5G अगर आप ये video देखे बिना खरीदोगे तो हो सकता है आपको बाद में पछताना पड़े। Video शुरू करने से पहले आप सभी के लिए दोस्तों एक यहाँ पे चेतावनी है, वो प्लीज एक बार सुन लीजिए।
अगर आपको लगता है कि ब्रांड्स बिल्कुल सही कीमतों पर फोन लॉन्च करते हैं और सारे Unboxing और Review करने वाले टेक चैनल आपको इसी फोन के बारे में एकदम सही जानकारी देते हैं तो ये video आपके लिए नहीं है। कृपया video अभी स्किप करें। अच्छी अच्छी और मीठी बातें सुनने के लिए बाकी Review video आप देख सकते हैं। हम यहाँ पे असलियत बताते हैं।
अभी तक आप इस video के ऊपर बने हुए हो मतलब आप lava AGNI 2 5G के बारे में सारी सच्चाई जानना चाहते हो, तो चलिए एक एक करके पोल खोल शुरू करते हैं lava AGNI 2 5G की। सबसे पहले Design और Display की बात मैं यहाँ पे करूं तो no doubt lava AGNI 2 5G एक स्टाइलिश Design के साथ हमें यहाँ पे मिलता है जो कि प्लास्टिक और ग्लास के कॉम्बिनेशन के साथ बना है। अब कर्व Display होने की वजह से lava AGNI 2 5G इस रेंज के फोन के अंदर बहुत अलग दिखाई देता है। एमोलेड Display इस फोन के अंदर जो कि 6.78 inch का है, इसके अंदर हायर रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज का दिया गया है और Display क्वालिटी इसके अंदर ब्राइट है जो कि 120 हर्ट्ज की हायर रिफ्रेश रेट के साथ और भी स्मूथ आपको यूज करने के लिए फील होगा। परफॉर्मेंस के बारे में मैं यहाँ पे बात करूं तो lava AGNI 2 5G के अंदर मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 प्रोसेसर लगा हुआ है। अब देखिए ये एक मिड रेंज प्रोसेसर है जो कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करता है। अगर आपको गेमिंग करने है या फिर day to day life task करने हैं, एडिटिंग वगैरह आप करना चाहते हो इस फोन के अंदर तो स्मूथली हो जाएंगे, पर ज्यादा हेवी गेम्स अगर आप इस फोन के अंदर चलाना चाहोगे तो उसमें जरूर से ये प्रोसेसर लैक करता है। कैमरे के बारे में मैं यहाँ पे बात करूं दोस्तों तो आपको रेयर में lava AGNI 2 5G के अंदर क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है। 50 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 का सेटअप आपको रेयर में मिलता है और फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। अब देखिए रेयर में जो दो कैमराज लगाए गए हैं दो प्लस दो मेगापिक्सल के, वो अननेसेसरी लगाए गए हैं। वो अगर यहाँ पे ना देते हुए लावा फोन के बाकी फीचर्स के ऊपर ध्यान देता तो ये फोन बहुत अच्छा यहाँ पे निकल के आ सकता था। इसके अंदर जो आप फोटोज खींचोगे तो डे लाइट में आपको अच्छे फोटोज मिलेंगे और नाइट मोड के अंदर, पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी आपको डिसेंट फोटोग्राफ्स lava AGNI 2 5G से मिल जाएंगे। Lava AGNI 2 5G के अंदर आपको 4700 एमएएच की बैटरी पावर मिलती है जो कि 66 वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। अब लावा यहां पे ये क्लेम करता है कि इनका फोन 100% चार्ज आधे घंटे में हो जाता है, ये तो test करने के बाद ही आपको पता चलेगा। अब सॉफ्टवेयर के बारे में मैं यहाँ पे बताऊं तो Lava Agni 2 5G के अंदर एंड्रॉइड 13 वर्जन आपको मिलता है, जो कि लावा की कस्टमाइज यूआई के साथ आता है। अब कस्टमाइज यूआई है तो ऑब्वियसली इसके अंदर ब्लॉटवेयर तो हो गई, पर ये लोग इस फोन को ऐसे पोर्ट्रेट करते हैं कि क्लोज टू एंड्रॉइड एक्सपीरियंस वो यहाँ पे देने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा आप सभी को बताया जा रहा है। पर यकीन मानिए दोस्तों, कोई भी क्लोज टू एंड्रॉइड एक्सपीरियंस आपको Lava Agni 2 5G के अंदर नहीं मिलने वाला है, क्योंकि अनवांटेड ब्लॉटवेयर और सॉफ्टवेयर इस फोन के अंदर प्री इंस्टॉल आते हैं। अब देखिए Lava Agni 2 5G एक डिसेंट फोन है, मिड रेंज प्रोसेसर इस फोन के अंदर लगाया गया है, पर कर्व डिस्प्ले होने की वजह से ये फोन यहाँ पे एक अपर हैंड लेके चलता है। तो यहाँ पे मैं प्रोज और कॉन्स की बात करूं तो सबसे पहली बात, इसके अंदर जो आपको डिस्प्ले दिया गया है वो एक कर्व डिस्प्ले है। आप अगर कर्व डिस्प्ले लेना चाहते हो एक बजट फ्रेंडली फोन के अंदर तो ये फोन आपके लिए डेफिनेटली अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसके अंदर जो प्रोसेसर है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 प्रोसेसर, ये भी एक अच्छी और तगड़ी परफॉर्मेंस आपको Lava Agni 2 5G के अंदर प्रोवाइड करता है। बाकी क्वाड कैमरा सेटअप जो इसके अंदर दिया गया है और एंड्रॉइड 13 वर्जन, ये भी इस फोन के कुछ प्रोज निकल के आते हैं। पर सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर मैं Lava Agni 2 5G के कॉन्स की बात करूं तो सबसे पहली बात, इसके अंदर एक्सपांडेबल स्टोरेज का कोई भी ऑप्शन दिया नहीं गया है। Lava Agni 2 5G का फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो स्लो काम करता है, ऐसा बहुत सारे यूजर्स ने ट्विटर के ऊपर रिपोर्ट भी किया है। तो ये बात भी आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। अब पॉलीकार्बोनेट बॉडी होने की वजह से ये फोन थोड़ा चीप तो फील करता है, पर इससे भी बड़ी बात दोस्तों, Lava Agni 2 5G के अंदर आपको कोई भी हेडफोन जैक देखने को नहीं मिलता है, तो आपको अननेसेसरी हेडफोन खरीदने का खर्चा भी यहाँ पे बढ़ जाएगा। अब सॉफ्टवेयर उतना ज्यादा पॉलिश नहीं किया गया है लावा की तरफ से, क्लोज टू एंड्रॉइड एक्सपीरियंस ये लोग बोल रहे हैं, पर यकीन मानिए बहुत सारे bloatware Lava Agni 2 5G के अंदर आपको देखने को मिलने ही वाले हैं। ओवरऑल Lava Agni 2 5G एक अच्छा फोन है अगर आप एक मिड रेंज फोन की तलाश में हो तो, और आपको हाई परफॉर्मेंस वाला फोन चाहिए तो आप कोई और फोन यहाँ पे देख सकते हो। आपके कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट में मुझे जरूर पूछिए, और अगर आप चैनल पे नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो यार, मोटिवेशन मिलता है ऐसे इंफॉर्मेटिव और आपके फायदे की वीडियोस में TechBuro के ऊपर हमेशा लेके आता रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।